ओपस इस पतकार साथियों, हमारे साथ आज दो डॉक्टर बैठे हुए हैं, एक डॉक्टर संजय निसाथ जी, दूसरे डॉक्टर संजय चुहान जी, मुझे खुशी है इस बात की, कि जब कभी भी हमें सहयोग की जरुवत पड़ी होगी चुनाओं में, इन दोनों निताओं ने, इनके संगठन ने, इनके सभी सहयोगी स्याथों ने हमारी मदद की है, और इस समाजवादी आंदुलन को आगे बढ़ाने में सहयोग किया है, मैं उसके लिए इन दोनों निताओं को धन्यवाद देताओं और बढ़ाई भी देताओं, साथ ही साथ जो पहले से बता दिया है, आपने भी इन बातों को कहा, कि जिस समय उप्चुनाव था, जो एतिहासिक जीत हासिल हुई है, जो एतिहासिक परणाम आया, और लोग सोच नह नहीं सकते थे, और हमारे प्रदेश के बाबा मुख्यमंति जी भी समझ नहीं पा रहे थे, और वो परणाम गोरगपुर की लोग समाने देकर के दिखा दिया, हमें खुशी है इस बात की, कि जिस आंदोलन जिन बातों को लेकर के समाजवादी लोग कई मौकों पर बात बढ़ाने के लिए आपने भी समय समय पर अपनी बात रखने का काम किया है, मैं दोनों निताओं को बधाई देता हूँ कि महागडवन्न में जिसमें बहुजन समाजवादी पार्टी है, इस चुनाओं में जो सबसे बड़ा चुना होने जा रहा है देश का, न केवल देश बलकि दुनिया की नजर है कि आखिरकार उत्तर प्रदेश का परड़ाम क्या होगा, और हमें अब आज भरोसा है, बहुजन समाजवादी पार्टी, आरल्दी, निशाद पार्टी, और हमारे जनवादी पार्टी के आजाने के बाद, उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा पर अलावा मुझे नहीं लगता कोई खाता खोल पाएंगे भारती जन्ता पार्टी के जो मुद्दे हैं अभी तक जो सुनने में आ रहा हैं उनके मुद्दे केवल बिपक्ष फिर बिपक्ष बिपक्ष और चौकीतार के अलावा हम मैंने समझता हूं कोई मुद्दे पर बात कर पारे हैं और सब ताकतें लगाने के बाद भी अभी जन्समर्थन नहीं जुटा पाए हैं मैं पहले भी कहता तो आज फिर कहता हूं कि जन्ता इंतजार कर रही है कि कब मद्दान करने का मौका मिलेगा इस प्रदेश और देश का किसान नौजवान वैपारी हल्प संखत डल पिश्ड़े और भारी संख्या में निरासा जो फैलाई है वो तमाम लोग इखटे होकर के इस भारती जन्ता पार्टी को सबक सिकाने के लिए तयार है हमारी समाजवादी पार्टी की टीम अध्यान कर रही है कि कि आखिर कार पढ़ाई और रोजगार से वंचित करने के लि हैं उसका अध्यान करकर के हम आपके सामने भी उन बातां को रखेंगे आखिरकार ये साज़श क्यों हो रही है और कौन लोग कर रहे हैं पढ़ाई नहों पाए रोजगार ना मिल पाएं इसका अध्यान करकर के बहुत जल्दी आपके बीच में भी हम समाजवादी लोग ब बनती हैं बदलती हैं लेकिन अभी भी गरीब खुशाल नहीं हो पाया है और उत्तप देश की समाजवादी सरकार ने कभी कभी उधारण पेश किये जब सत्ता में आए इस इस बात की भी अध्यान कर रहे हैं कि आने गरीब कैसे खुशाल हो और अपना समान का जीवन जी सक कि उस अध्यन के बाद उस रिपोर्ट के बाद हम समाजवादी लोग भी अपने चुनावी जो वादे होंगे उसमें शामिल करने का काम करेंगे एक बार फिर मैं डाक्टर संजय निसाथ जी का डाक्टर संजय चोहान जी का और उनके तमाम सहयोगी साथियों को बदाई दे निता हूं इस महागडवन्दन की मदद और सहयोग के लिए और हम आपको भरोसा दिलाते हैं अपने दोनों निताओं को दोनों पार्टी के लोगों को कि जहां हमें समान देना पड़ेगा और आगे बढ़ाना पड़ेगा उसके लिए भी समाजवादी पार्टी उनके साथ धड़ी है आप उसकी फिक्र ना करें यह हम लोग बहुत जल्दी तैकर लेंगे जैसे चरण के चुनावाएंगे वैसे वैसे सूची आपको मिलती रहेगी वो बीजेपी तैकर ले जैसे मैंने आप से कहा था कि दो शपत लेकर के ढ़ाई लोग इस देश को चला रहे हैं तो आदा आप तैकर लो को ने कौन पूछ रहा है अजब पीशे सारी वाद इसलिए मैंने कहा आप से उत्तर प्रदेश में समाजवादी सरकार ने उधारण पेश किया था याद कीजे वो समय जब बुन्दिल खंड में बड़े पेमाने पे सूखा थी उस समय पहली बार इस तरह का समाजवादी पैकेट बाटा गया जिसमें दाल थी आटा था आलू का इंतजाम किया गया था घी का इंतजाम किया गया था और साती साथ चावल का भी इंतजाम कर दिया गया था दूद का एक किलो का मिल्क पाउडर का भी इंतजाम कर दिया गया था और करवा तेल का भी इंतजाम कर दिया गया था समाजवादी पैंशन भी दे दी थी और समाजवादी सरकार में जो लोही आवास मिलता था वो तीन लाख पांच हजार का आवास मिला करता था तो अगरन सब चीजों को शामिल कर लें इसलिए मैंने कहा कि समाजवादी पार्टी ने उधारण पेश किया गरीबों की मदद करने था और देश में एकलोती योजना चलाई थी समाजवादी लोगों ने समाजवादी पेंशन जिसमें 500 रुपया प्रति महिना महिला सदस को मिलती थी उस परिवार की और उसी की नकल करकर के अभी वीजेपी ने प्रधान मंती जी से बटवाया गोरगपुर में किसानों को 5500 रुपया ये 5500 रुपया वो बचत करकर के लाए हैं जिसमें खाद का 5 किलो काटा था वो बचत का पैसा दिया है अभी कोई मदद नहीं की है इसलिए चुनाओ से पहले कभी किसी ने पंद्रे लाग कहा था वो पंद्रे लाग नहीं मिले अब जो बात आई है सामने इसलिए मैंने कहा कि समाजवादियों का उधारण था तीन लाग पांच जार का गरीबों को घर कौन देता था जिसमें सोलर पेनल होता था कम से क गरीब टीवी भी देख ले मुबायल भी चार्ज कर ले इसलिए मैंने कहा कि समाजवादी पार्टी अध्यन करकर के ऐसा गरीब के लिए समाजवादी पैकेश लाएगा जिससे की गरीब खुशाल हो और समान का जीवन जी सके और समाजवादियों के बारे में ये मानना है क कथनी और करणी में भीद नहीं है हमारे पार एक्जेमपल है समाजवादी पैंशन का एक्जेमपल है और उसमें ये भी तैय किया गया था क्योंकि हमारे बगल में डॉक्टर संजे निशाद डॉक्टर संजे चौन बेटे हैं बोजन समाजवादी से हमारा समझवता है बड जिसमें अल्फ संकत को बीस परसेंट पेंशन देने का काम भी चल ले तो अगर कोई योजना चले तो वो योजना ऐसी हो सबी को मिले तभी तो होगा कि सबका साफ सबका विकास पता लगा कुछ को मिल गया कुछ को छूट गया इसलिए आवादी के हिसाब से भी वो योजना चलाई थी कुछ लोग उसमें गए थे कोड सुप्रीम कोड तक चले गए थी लेकिन आपको याद होगा हाई कोड में भी हम सम्मान करते हाई कोड का कि हाई कोड ने भी हमारी सरकार की योजना को वैसा ही लागू करने के लिए सला दी और सुप्रीम कोड ने यहां तक का कि इससे सुन्दर योजना गरीबों के लिए नहीं हो सकती है और खासकर हमारी माताओं भेनों के लिए वो इजना हमने शुरू की थी इसे जो हम कहेंगे समाजवादी लोग वो लाखों में भी हो सकती है और समाजवादी लोग तो देने का काम करते हैं मदद करने का काम करते हैं लैप्टॉप भी एक उधारन है तो जो package होगा घर हो बिजली हो और थोड़ा pension की खुशाली वाली हो वो पूरा package समाजवादी लोग देंगे अधन के बाद हम आपके सामने आएंगे यह फार्मूला हम आपको नहीं बताएंगे हुआ के सामने एhum आपके सामने म हैं आपके सामने आपके सामने यहार नहीं देड़ा और उत्रोग मेड़ा अपके सामने इये औरन इस अजाएंगे क экспरस्वादी लोग सकत्सी. झाल झाल